नमस्कार जी, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ आप सब अपने घर में सुरक्षित होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम बात करेंगे Boccie game के बारे में। Boccie game है जो हमारे दिव्यांग जो बच्चे हैं वो लोअर, जो दिव्यांग लोअर एबिलिटी के बच्चे हैं उनकी गेम है। तो आज हम Boccie game के बारे में बात करेंगे कि हम Boccie game खेलेंगे कैसे, उसका कोर्ट कैसा होगा। ये मैंने कोर्ट Boccie का आपको इस चार्ट पे बना के समझाने की कोशिश करी है। वैसे तो ये ग्राउंड में खेली जाती है गेम, और ये जो बाउंड्री होती है वो ईंटों से बनी होती है। ईंट चारों तरफ बाउंड्री के लगे होते हैं और बीच में मिट्टी होती है, रेत होती है, कुछ भी हो सकता है, और ग्रास भी होती है। ये जो बाउंड्री की जो ये लंबाई है ये साठ फीट की होती है और ये चौड़ाई जो होती है वो ट्वेल्व फीट की होती है। और ये इसमें ये आप चार बॉक्सेस देख रहे हैं ना, तो जो पहला बॉक्स है स्टार्टिंग लाइन से वो टेन फीट का होता है, फिर सेकंड बॉक्स वो ट्वेंटी फीट, फिर उसके बाद का जो नेक्स्ट बॉक्स है वो ट्वेंटी फीट, जो लास्ट बॉक्स है फिर वो टेन फीट का होता है। इस करें कि ये सारा जो कोर्ट है वो सिक्सटी फीट पे बनता है। इसमें आठ प्लेयर्स होते हैं, दो टीम, इसमें दो टीम होती हैं और आठ प्लेयर्स होते हैं। वन टीम में चार प्लेयर, अनदर टीम में चार प्लेयर, और इसमें आठ बॉल होती हैं, चार रेड होती हैं और चार ग्रीन होती हैं और एक वाइट प्ले, वाइट, वाइट बॉल होती है जिसे पलीना बोलते हैं। यही टारगेट बॉल होती है। सबसे पहले स्टेप जो होता है वो उसमें वो क्या करते हैं, टॉस करते हैं। जो बच्चा टॉस जीतता है वो पलीना फेंकता है और उसको रेड और ग्रीन बॉल में से चूज करने का मौका देते हैं कि उसने रेड बॉल लेनी है या ग्रीन बॉल लेनी है। सबसे पहले बच्चे ने टॉस जीता और उसने पलीना उठाया, पलीना को फेंका, पलीना आया। उसके बाद जो बच्चा जीता है टॉस उसने रेड बॉल उठानी है, उसने रेड बॉल चूज करा, उसने रेड बॉल उठानी है। लेकिन बच्चा अगर रेड बॉल ऐसे उठाएगा यहाँ से बाहर से तो ये रॉन्ग है। बच्चे ने अंदर जाना है, इस लाइन के अंदर जाना और यहाँ से बॉल को पिक करना है और यहाँ से ये फेंकना है। तो ये बॉल इस बॉल से दूर है, ठीक है। अगर ये बॉल यहाँ से नज़दीक होती है, इस बॉल के पास भेजती है, तो सेकंड बॉल क्या होता है कि सेकंड टीम को चांस मिलता है। सेकंड टीम यहाँ गई, इसने प्लेयर ने बॉल उठाई और ये बॉल फेंकी। ये बॉल अगर यहाँ आई है, पास में ना जाके यहाँ आई है और ये इस बॉल से दूर है, तो उस ग्रीन वाली बॉल की टीम को दोबारा से चांस मिलता है। सेकंड प्लेयर बॉल उठा के फेंकता है, फिर देखता है, फिर बॉल दूर है पलीना से, फिर उसको फिर चांस मिलता है, बॉल उठाता है और बॉल फेंकते हैं, फिर बॉल दूर है पलीना से, फिर बॉल दूर है, फिर वही ग्रीन वाला प्लेयर जाता है और बॉल को उठा के फेंकता है, फिर बॉल दूर है। ये पलीना के पास ग्रीन बॉल नहीं है, रेड बॉल है। अब सेकंड टीम जो फर्स्ट टीम है हमारी रेड बॉल वाली, उसका प्लेयर अंदर जाएगा और बॉल उठा के फिर फेंकेगा। ये बॉल अगर यहाँ आती है तो ये बॉल आउट है, एंड बॉल उसे डेड बॉल मानते हैं, इस बॉल को गिना नहीं जाएगा। फिर नेक्स्ट प्लेयर फिर जाके फिर बॉल उठाता है, बॉल ये देख, फिर फिर लास्ट बॉल फेंकता है, फिर ये बॉल अगर ये आती है तो ये देखते हैं जो बॉल सबसे नज़दीक है वही बॉल विनर जाएगी। यहाँ पे हम देखते हैं कि वन टू थ्री ये रेड बॉल इस वाइट बॉल के नज़दीक है और ये टू बॉल ग्रीन वाली वाइट बॉल के से दूर है। तो ये ग्रीन बॉल ही बॉल जो टीम वाली, ग्रीन बॉल वाली जो टीम है वो विनर नहीं होगी, रेड बॉल वाली टीम विनर होगी। Thank you.